टॉप फाइब बेस्ट गेमिंग स्मार्टफून अंडर थर्डी ताउजन तो पर अगर आपको तीस हजार के बजर में गेमिंग स्मार्टफून चाहिए कैमरा भी अच्छा चाहिए डिजाइन लुक वाइज भी आपको अपर चाहिए यह वीडियो श्पैसलिए आपके गया आपको तीस हजार के बजर में यह स्मार्टफून देखनी को मिल जाता है स्मार्टफून पूरा आपको लॉडड़ में जाता है विकल्स आपको डूइल डिस्प्ले तीक ने को मिल जाती है जो कि गीमिंग के लिए बहुत ही ज्यादा तगड़ा भी अगर आप हाड़ को गीमिंग करना जाते हो आप इसली नॉर्मली कर सकते हो सिक्स जी भी रैम के साथ देखने को मिलता है प्लस भी मैं आपको यह चीज बता देना जाता हूं कि जो स्मार्टफून है ना आपको आई पी सिक्स्टी एट रेटिंग वाटर एंडस्ट रेजिस्सनर रेटिंग के स साथ देखने को मिलता है मतलव आपको वाटर प्रूप स्मार्टफून देखने को मिल जाता है अगर पानी में गिर भी जाता है वान पंट फाइम मीटर तक आप नॉमली डिपकर करके रख सकते हो आदे गंटे तक तो यहां तीसे जार के बज़र में आपको वाटर आपके लिए बहुत ही ज्यादा दगड़ा होने वाला बैक कैमरे में अगर आप फोटो सब्सक्राइब करोगे तो आप अपने फेस को देख सकते हो कि फोटोस में पूरा आ रहा है कि नहीं आ रहा है कि आपको डूल डिस्प्ले देखने को में जाती जो कि स्पून की प्लस सकते हो अगर मैं स्मार्टफून की बात करूं तो मैं आपको बता देना जाता हूं कि रियल्मी एक्स थ्री सूपर जूम में आपको IPS LCD देखने को मिलती है जो कि वान ट्वंटी रिफ्रेश्ट के साथ देखने को मिलती है लेकिन जो रियल्मी एक्स सेवन प्रो है वो आपक प्लस डेखने को मिलता है जो कि अन्यूमीट्य टेकनलोजी के साथ बेज़ दोनों में आपको कॉर कैमरा सेड़न मिल जाते हैं तो फ्रेंट केमरे में आपको फॉर के अप्शन नहीं मिलता है अगर आप सैल्फी लेने की ज़्यादा श्कीन हो आपके लिए बैस दिल हो तो यहार में आपको दोनों ही स्मार्टफून के बता भी है अभी बात करते हैं दोनों में से कौन सा लेना चाहिए अगर स्पैसिफिकेशन के अकॉर्डिंग देखा जाए डिजाइन लोकवाज देखा जाए तो रियल्मी एक सेवन एक तो नया लाउंच होगा है 5G स्मार्ट जूम का जो कैमरा है उसके साथ जो प्रसाइसर है वह आपको बहुत अगड़ा मिल जाता है अगर आपने हार्टकूर गिमिंग करने हैं वह स्मार्टफून भी आपके लिए पॉफ्ट डील हो जाएगा तो आप देख लेना आपकी रुक्वाइमेंट क्या है अगर आपको न्या फूं चाहिए वीयल्मी X7 pro आपके लिए लुए बैस्ट दील हो सकता है अगर आपको कैमरा चाहिए तो ऊसके साथ पोस Ó scanner भी आपको तैगडा चाहिए तो आपके लिए पोक्वाइभी lock डील हो सकता है वीयल्मी 63 की न sättוח नौ m 것이 नंब स्मार्ठफून में बात करू में बहुत ही ज्यादा सही लगे गया and जो vivo v20 है इसके तीनों ही colors बहुत ही ज्यादा suit करते हैं ठीक है दोनों में परसाइस और आपको ज़्यादा तगड़ा मिल जाता है लेकिन IQ 003 का जो परसर है वो ज़्यादा तगड़ा है as comparison किया जाए वीवो वी 20 प्रो के साथ लेकिन जो वीवो वी 20 प्रो है उसका कैमरा ज्यादा तगड़ा है आप इस स्मार्टफून के और जा सकते हो अगर आपको लाइक कैमरा चाचाएगे तो वीवो वी 20 प्रो आपके लिए पॉफेट डील हो जाएगा आगे बात करते हैं नमबर टू की बात करूं नमबर टू पर यार मैंने डखा है स्मार्टफून की बात करूं सबसे पहले आपको यह स्मार्टफून फाफ जी दीखती को मिल जाता है इसके कलर इसका डिजाइन इसकी लुक मतलों बहुत ही ज्यादा अपर है मैं की और से आता है मैं भी एक ट्रस्टेड ब्रैंट है दो विर्ट में देखने को मिलेगा यह स्मार्टफून सिक्स जीबी रैंप के साथ एट जीबी रैंप के साथ दो कलर में दोनों कलर इसको बहुत ही ज्यादा सूट करते हैं स्नाइट ब्रागन 865 देखने को मिल जात 144 रिफ्रेश्ट के साथ देखने को मिलते जो की गुरिला ग्लास 5 की प्रैशन के साथ देखने को मिल दिया ट्रेपल कैमरा मिल जाता है जिस पर आप 8K वीडियो शूट कर सकते हो फ्रंट में आपको 20 में अक्सल की सेल्फी मिल जा दी लेकिन आपको 4K option तक भी नहीं देख आप तीस हजार के बजेट रिज में आपको M.I. कि और से लाइक स्मार्ट फून चाहिए यह स्मार्ट फून आपके लिए बहुत ही अपर होने वाला जरा को कैमरे के कारिंग चाहिए अगर आपको पर साइसर दगडा जाए डिस्पेश चीज़ जाए डिजाइन बगरा जल तगड़े होते हैं यह दर आप 15 जाद से उपर सैंसंग के फून लेती हो ना तो उनमें आपको बैंटरी तो अबर अच्छी मिली जाती है प्लस आपको सभी में मतलब सूपर एमुलेड या एमुलेड डिस्पेश देखने को मिल गया जो कि डिस्प्ले इन मतलब सैंसंग के डिस्प्ले हो गया बैटरी लॉंग बैंटरी लाफ हो गया एंड प्राइवेसी सिस्टम हो गया यह चीज बहुत ही ज्यादा तगड़ी होती है इसमें आपको फाप जी फोन मिल जाता है सूपर एमुलेड डिस्पे मिल जाते जो की वान ट्वांटी रिफ्रेश के साथ आत जो की शिक्स्टी फू मैं पॉक्सर के साथ देखने को मिलता है जिस पर फूर्ट के वीडियो शूट कर सकते हो तो थोरी एफपी एस पर प्लस आपको तो नॉमली निकाल देख अगर आप हाड़कोर गेमिंग नहीं करते हो तो आपका एक दें तो नॉमली नहीं निकलने व प्रेटिंग देखने को मिल जाते हैं मतलब वाटर प्रूफ समार्ट फून है अगर आप मतलब वान मीटर तक अगर आप इस स्मार्ट फून को डिप कर देते हो आदे गंडे तक तो भी आपका फून घराब नहीं होने बाला तीस हजार के वेंज में आपको वाटर बता दिए जो भी आप लेना चाहते हो आप ले सकते हो मैंने दो स्मार्ट फून आपको वाटर प्रूफ स्मार्ट फून बता दिए जो कि तीस हजार के बेट वीज में सच में यहां तक वो पहुंचते हैं ठीक है तो आइस चीज को आप ध्यान में रखना तो यार अभी मे सब्सक्राइब कर देखने को मैं जाए उसको जाड़ कोना मिलता नाक्स वीडियों में वीडियों को साथ तेंक यह